दोस्तों, सबसे ज़्यादा हमसे जो सवाल पूछा जाता है, जो क्रिएटर के क्रिएटर्स की तरफ से सवाल आते हैं, वो यही है कि हमने एक माइक्रोफोन परचेज़ की। कौन सी माइक्रोफोन? बोया की B Y M one microphone, या फिर आपने जो आहूजा की H B M sixty C C microphone बताए थे ना, वो मैंने परचेज़ की है, बट हमारे मोबाइल फ़ोन में कनेक्ट नहीं हो पा रही है। अब देखिए यहाँ पर क्या प्रॉब्लम है ना, कि जैसा कि हम हमेशा कहते हैं कि सैमसंग एक इकलौता मोबाइल फ़ोन है जिसमें आप कोई सी भी माइक्रोफोन प्लग करें और वो माइक्रोफोन सपोर्ट ना करे, ऐसा हो ही नहीं सकता। सैमसंग सारे माइक्रोफोन्स को सपोर्ट करता है। अब यहाँ पर प्रॉब्लम उन क्रिएटर्स के साथ आती है जिनके पास रियलमी, ओप्पो, वीवो और वन प्लस के मोबाइल फ़ोन है। अब वो लोग सवाल करते हैं कि हमने ये माइक्रोफोन परचेस कर ली, अब हमारे मोबाइल फ़ोन में ये सपोर्ट नहीं कर रही है, अब हम क्या करें। परेशान बहुत सारे लोग होते हैं। तो देखिए, परेशान होने की कोई भी बात नहीं है, ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आपके पास सिर्फ वही ऑप्शन अवेलेबल है। मार्केट में बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं। अभी आपके सामने मैं जिस माइक्रोफोन की अनबॉक्सिंग, रिव्यू, ये सारी चीज़ें करने वाला हूँ, क्वालिटी टेस्ट करने वाला हूँ, वो ये एक wireless microphone की। और इस wireless microphone की ख़ास बात ये है दोस्तों कि ये एक C type microphone है। और आप सभी लोगों को अच्छी तरीके से मालूम है कि ये सारे मोबाइल फ़ोन जितने आजकल आ रहे हैं ना, ये ओप्पो, वीवो और वन प्लस, ये सारे मोबाइल फ़ोन्स में C type, हम लोगों को चार्जिंग पॉइंट जो होती है वो C type होती है। तो क्यों हम लोग three point five M M के पीछे भाग रहे हैं? इसको भी एक बार चांस दें। और ऐसा नहीं है कि ये ख़राब माइक्रोफोन है, सबसे बेस्ट माइक्रोफोन है। सबसे बेस्ट इस माइक्रोफोन की बात ये है कि एक wireless microphone है। हम लोग जो आहूजा वगैरह के चक्कर में रहते हैं, उसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो हमारे पास जो बोया वगैरह में होती है ना, वो लेंथ की होती है। हमारे पास बस सिक्स मीटर का वायर होता है, अब उस उसी में हम लोग लिमिटेड हो जाते हैं। अब ये माइक्रोफोन एक wireless microphone है और ये बोया से तीन गुना ज़्यादा इसकी रेंज है, ट्वेंटी मीटर्स तक की इसकी रेंज है। अभी कुछ दिनों पहले हमने इसी टाइप की एक माइक्रोफोन की अनबॉक्सिंग और रिव्यू किया था, जो कि एक एप्पल iPhone यूज़र्स के लिए माइक्रोफोन था। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी, अगर आप iPhone यूज़र हैं तो ऊपर राइट साइड में आप देख सकते होंगे आई टैब आ रहा होगा, आप जाइए उस वीडियो को अभी देख लें अगर से आप wireless microphone ढूंढ रहे हैं अपने iPhone के लिए। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले हम लोग इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं फटाफट से, और इसके बाद देखते हैं कि हमें इसके अंदर क्या क्या चीज़ें मिलती हैं और इस माइक्रोफोन के बेनिफिट्स क्या हैं, इस माइक्रोफोन के Features क्या हैं और हमें क्यों माइक्रोफोन परचेज़ करनी चाहिए और इसकी प्राइसिंग क्या है। सारी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। सबसे पहले करेंगे अनबॉक्सिंग। ये है दोस्तों हमारे माइक्रोफोन का बॉक्स, और इस साइड अगर हम देखें तो यहाँ पर लिखा है फॉर C type, मतलब ये मोबाइल माइक्रोफोन जो है वो कॉम्पिटेबल है C type डिवाइसेस के लिए। और इसके पीछे कुछ Features दिए गए हैं, ये सारी चीज़ें मैंने Description में दे दी, आप जाकर वहाँ से इत्मीनान से पढ़ सकते हैं। तो आइए इसको जल्दी से ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों हमें सबसे पहले बॉक्स को ओपन करने पर जो चीज़ मिलती है वो यहाँ पर हमें यूज़र मैनुअल मिलता है। यूज़र मैनुअल के बाद जो चीज़ हमें यहाँ पर मिलती है वो है हमारा C type रिसीवर। अब यहाँ पर इस रिसीवर की खासियत ये है कि इसमें कोई भी बैटरी नहीं लगती है। आप जैसे ही इसको मोबाइल फ़ोन से कनेक्ट करेंगे ये डायरेक्ट आपके मोबाइल फ़ोन से ही पावर ले लेगा। अब यहाँ पर हम बात करें, यहाँ पर देखिए साइड में एक चार्जिंग टाइप का ये पोर्ट दिया गया है। क्यों दिया गया है? यहाँ पर मैंने जैसा कि कहा कि यहाँ पर कोई भी चार्जिंग नहीं होती है इसमें। देखिए अगर से आप रिकॉर्डिंग कर रहे हो, रिकॉर्डिंग के दरमियान आपके मोबाइल फ़ोन की बैटरी लो हो जाए, अब यहाँ पर हमारा जो हमारे चार्जिंग पोर्ट होती है उसी में तो ये माइक्रोफोन लगने वाली है। अब बैटरी लो हो जाए तो हम वहाँ पर चार्जर तो लगा सकते नहीं है, तो इसके थ्रू हम यहाँ पर अपना चार्जर अपना कनेक्ट करेंगे और हमारा मोबाइल फ़ोन जो है हमारे रिसीवर के साथ चार्ज भी होगा। रिसीवर चार्ज नहीं होगा, मतलब रिसीवर के थ्रू हमारा मोबाइल फ़ोन हमारे मोबाइल फ़ोन में पावर जाएगी और मोबाइल फ़ोन जो है रिकॉर्डिंग के दरमियान चार्ज होता रहेगा। अब अगली चीज़ जो हमें यहाँ पर मिलती है वो है हमारा यहाँ पर ट्रांसमीटर। अब ट्रांसमीटर के लुक वाइज बात करें तो काफ़ी बेहतरीन इसकी क्वालिटी बनाई गई है, काफ़ी लाइट वेट भी है। और इसके साइड में आप अगर से देखें तो यहाँ पर हमें सबसे पहले एक यूएसबी सी पोर्ट मिलता है जिसकी मदद से आप इसको चार्ज कर सकते हैं। रिसीवर में चार्जिंग की ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर ट्रांसमीटर आपको चार्ज करना होगा। फिर इसके बाद हमें यहाँ पर एक क्लिप मिल जाती है जिसको आप जिसकी जिसकी मदद से आप इसको अपने कपड़े में जो है क्लिप करेंगे और उसी के नीचे आप देखेंगे एक पावर बटन है। अब इस पावर बटन को प्रेस करके आप इस माइक्रोफोन को ऑन कर सकते हैं, इस ट्रांसमीटर को ऑन कर सकते हैं। अब यहाँ पर जो हमें चीज़ मिलती है इस बॉक्स के अंदर वो है यहाँ पर यूएसबी सी केबल। आप इस केबल की मदद से अपने ट्रांसमीटर को चार्ज कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों हमारा कंटेंट ऑफ द बॉक्स. हमें इस बॉक्स के अंदर से ये सारी चीज़ें मिलती हैं। अब हम बैटरी लाइफ की बात करें। देखिए दोस्तों, अगर से आप ये माइक्रोफोन को एक बार फुल्ली चार्ज करते हैं तो ये माइक्रोफोन आपको टेन आवर्स तक बैटरी बैकअप देगी। और एक बात यहाँ पर आप ध्यान रखें, जब भी आप इस माइक्रोफोन को चार्ज करने के लिए लगाएंगे तो यहाँ पर आपके सामने एक रेड लाइट जो है वो ऑन होकर आपके सामने आ जाएगी। अब ये फुल कैसे होगी, इसकी इंडिकेशन क्या है, आपकी जो रेड लाइट है वो ग्रीन लाइट में कन्वर्ट हो जाएगी। इसका मतलब कि आपकी बैटरी जो है वो फुल हो चुकी है। अब बात करें कि ये माइक्रोफोन हम लोग कहाँ कहाँ यूज़ कर सकते हैं। देखिए, अगर आप एक टीचर हैं, टीचिंग वीडियोस बनाते हैं, अगर आप व्लॉगर हैं, व्लॉगिंग बनाते हैं, अगर आप इंटरव्यूअर हैं, इंटरव्यूज़ वीडियो बनाते हैं, अगर से आप कहीं छोटे मोटे प्रोग्राम्स में जाते हैं, वहाँ जो है लाइव शोज़ रिकॉर्ड करते हैं, तो ये माइक्रोफोन आपके लिए बेस्ट है। आप इस माइक्रोफोन को ईजिली यूज़ कर सकते हैं। और अभी जो आप आवाज़ सुन रहे हैं ये हमारी बोया की B Y M one microphone की ऑडियो है और ये एक एडिटेड ऑडियो है। देखिए, हम लोग रॉ ऑडियो कभी नहीं रखते, उस ऑडियो को और क्लियर और क्रिस्पी कराने के लिए हम लोग उसको एडिट करते हैं। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले हम लोग इस माइक्रोफोन की क्वालिटी टेस्ट कर लेते हैं कि इसकी क्वालिटी कैसी है। हम आपको दोनों तरीके की आवाज़ सुनाएंगे, एक बिना एडिट की और एक एडिट करने के बाद। अगर से आप भी वीडियोस बनाते हो ना तो अपनी ऑडियोज़ एडिट करना बिल्कुल ना भूलें। एडिट ज़रूर से किया करें, क्योंकि एडिट करने से आपकी ऑडियोज़ जो है उसमें क्वालिटी और बढ़ जाती है। तो आइए दोस्तों, सबसे पहले हम लोग इस माइक्रोफोन को अपने मोबाइल फ़ोन से कनेक्ट कर लेते हैं, फिर उसके बाद हम लोग इसकी क्वालिटी देखेंगे।
तो फाइनली दोस्तों, हमने माइक्रोफोन को अपने मोबाइल फ़ोन से कनेक्ट कर लिया है और मोबाइल फ़ोन जो हम यूज़ कर रहे हैं वो है Redmi Note 10 Pro Max। तो ऑडियो क्वालिटी इसमें कोई भी इफेक्ट नहीं लगा है, आपको रॉ ऑडियो सुनाई दे रही है। तो ये थी हमारी ऑडियो क्वालिटी।
और अगर से हम बात करें इसकी रेंज की, जैसा कि अभी हमने शुरू में कहा कि इस माइक्रोफोन की रेंज 20 मीटर्स है, तो अभी हम जाएंगे अपने किचन में और ऑडियो क्वालिटी में कोई डिस्ट्रैक्शन या फिर किसी भी तरह की प्रॉब्लम आपको I hope नहीं समझ में आएगी। तो आप लोग यहीं रहिए, अब हम बोलते बोलते चलते हैं और क्वालिटी आप सुनते रहिए कि इसकी माइक्रोफोन की रेंज है। अगर हम दूरी से रिकॉर्ड करें तो इसमें क्वालिटी में कोई फ़र्क आता है, कोई डिस्ट्रैक्शन की वजह से हमारी हमारा जो सिग्नल है वो कटता है कि नहीं कटता है। इतना दूर मैं मोबाइल फ़ोन से काफ़ी दूर हूँ और कैसा सिग्नल है आप अच्छी तरीके से सुन पा रहे होंगे। तो अब हम लोग धीरे धीरे मोबाइल फ़ोन के करीब आते हैं, उसके बाद हम लोग फाइनल देखेंगे कि इस माइक्रोफोन को हम लोग कैसे परचेज़ कर सकते हैं, कहाँ से हम लोग परचेज़ कर सकते हैं। आप अगर हम लोग बात करें दोस्तों कि जो अभी हम लोगों ने माइक्रोफोन की क्वालिटी टेस्ट की, उस माइक्रोफोन की प्राइसिंग क्या है, कितने में हम परचेज़ कर सकते हैं, कहाँ मिलेगी। देखिए, अगर से आप अमेज़न फ्लिपकार्ट से ये परचेज़ करेंगे तो आपको महंगी पड़ सकती है। जी हाँ, आपको महंगी पड़ सकती है। अब मैंने कहाँ से परचेज़ किया? देखिए, हमने जिस seller से परचेज़ किया है, गारंटी है कि आपको ये माइक्रोफोन ऑनलाइन से भी सस्ते में मिल जाएगी। अब आप कैसे कांटेक्ट करेंगे seller से, मैंने पूरी डिटेल आपको इस वीडियो के Description में दे दी है। कुछ नहीं करना है, आपको एक ऑर्डर लिंक के नाम से या फिर जो है seller कॉन्टैक्ट के नाम से एक लिंक मिलेगी। आप लिंक पर क्लिक करें तो आप जैसे ही उस लिंक पर क्लिक करेंगे आपको वो लिंक Whatsapp के ऊपर रीडायरेक्ट करेगी और वहां पर आपको बना बनाया टेक्स्ट मिल जाएगा, आप बस उसको सेंड कर दीजिए। अब seller के पास वो मैसेज जैसे ही पहुंचेगा वो आपको इस माइक्रोफोन की लेटेस्ट प्राइस बता देंगे और जो भी बातें आपको करनी है आप उनसे करें और अपना ऑर्डर कंफर्म कराएं and get this microphone delivered at your door step.
तो I hope दोस्तों कि आपको ये वाली वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी, ये माइक्रोफोन बहुत अच्छी लगी होगी और इस माइक्रोफोन की क्वालिटी भी बहुत अच्छी लगी होगी। तो आप सबसे रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों तक भी शेयर करें जिनके पास जो है यही प्रॉब्लम है कि हमारे माइक्रोफोन हमारे मोबाइल फ़ोन से कनेक्ट नहीं हो रही है, उनको भी ये माइक्रोफोन बताएं। ये C type microphone है और आप इसको ईजिली अपने मोबाइल फ़ोन से कनेक्ट करके बहुत ही हाई क्वालिटी ऑडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। और सारी चीज़ें तो मैंने बता दी seller से किस तरीके से बात करनी है और सारी प्रोसीजर इसको कैसे अपने घर तक मंगाना है। तो आज की इस वाली वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Good bye.